नमश्काब दोस्ताबा बहुत बहुत सोगते गेजिटवल के एक और एपीसोड पे जहाँ पर मैं आपको साइंस और टेक्लोजर वाड़े सारे लेटेस्टियों सबसे पहले आपके बास पहुंचाते हो तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो शुरू करने से पहले टीबी डिस्पले टिक्लोजी लांच किया आए जैसे कब इस पिक्चर में देख सकते है रियलमी का कहना है कि इस टेक्लोजी का नामे एस लेटी डिस्पले टेकलोजी और इस टेकलोजी के साथ एक 55 इंच का 4K टीबी इंडिया में बहुत ही जल्दी आएगा और रियलमी के इसके बाद मैं आपके लिए एक स्पेशाल निउस लेके आचुका हूँ जैसे काभी स्क्रीन शॉट पर देख सकते रियल्मी एस अभी प्रोड़क्त बहुत ही जल्द इंडिया पर लाने बाला है यह सरे प्रोड़क्त आप देखी सकते रियल्मी 7 Pro SE रियल्मी बढद्स वर्लैस प्रोड़ वेनढ़ की अब इन्ड XL κα Вас यह और इसयों a खाल और मैं यह कमें सके और आयज्ट इंडियाँ में बाल यह तक क्यों इसके बाद का नीयूस आप, इसके विए बहुत स्मार्पोर नहीं खरीदा और वेट करें कि डायरेक्ट रेट्मी नोट 10 खरीदेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा न्यूज है रिसेली जो क्वालकॉम स्नाप्ट्राइब को सेवें फिप्टीजी लांच हो था जिसके साथ औरेडी मैंने तीन कॉंपरेजन वीडियो या फिर मैक्स नाम से आएगा मतलब रेड्मी नोट 10 के अंदर एक स्मार्पोन में स्नाप्ट्राइब को सेवें फिप्टीजी हन्रेट परसें होने वाला है इसके बाद का न्यूज है क्वालकॉम की तरफ से तो पिछले हापते मतलब पिछले हापते नहीं दो तीन दिन प स्नाप्ड्यागोन 775G और आकर इस चार्ट में देखेंगे तो इसमें मैंने इसके स्पेसिपिकिशन एकदा लिग दिया है कहां जारी कि यह बाला प्रोसेसा 6 नानोमीटर आर्किटेक्ट्चर पर आएगा 256GB तक का UAPC.01 का स्टोरेज होगा 12GB तक का LPDDR5 RAM का सपोर्ट और आगर हम इसका कॉंपरिजन स्नाप्ड्यागोन 765G के साथ करेंगे तो CPU के मामले में 40% तेज होगा और ग्राफिक्स कार के मामले में 50% तेज होगा स्नाप्ड्यागों 775 लांच होने बाला एक बहुत ही पार्फुल प्रोसेसर लांच होगा तो इसके बात के कुछ नीज है सैमसुंग की तरफ से तो मैंने आपको खाता सैमसुंग 15-2060 के अंदर एक नया स्मार्टपोन लेके आने बाला है जिसका नाम है गैलेक्सी एप सीरीज का स्मार्टपोन और जिसका टैग लाइन है फूल अन जैसे कब इस पिक्चर में देख सकतें सैमसुंग इस निया स्मार्टपोन लाने बाला है इसका नाम है गैलेक्सी एप 41 इसमें 6000 इमीज बैटरी होगा सुपर अमोलेद दिस्पले होगा 8th October लॉंच होगा एकशीन उस 961 प्रोसेसर होगा और कहां जारे कि इसका कैमेरा ट्रीफिल कैमेरा सेटप होगा और उसमें से एक कैमेरा होगा 64 मेरपिक्सल सेंसर और फ्रॉंड में होगा 32 मेरपिक्सल सेल्पी कैमेरा वैसे देखे तो इसके बाद Samsung आमने Galaxy A series के अंदर लाने बाला है दुनिया का सबसे पहला नहीं Samsung का सबसे पहला 5 camera बाला camera setup जिसका नाम है Galaxy A72 का ज़र कि इसका जो 5 camera setup उसमें से 1 होगा 64 megapixel दूसरा होगा 12 megapixel ultra wide तीसरा होगा 8 megapixel telephoto उसके बाद 5 megapixel macro और उसके साथ 5 megapixel depth sensor वैसे इसका price क्या होगा इसके बार में तो कोई information अभी तक नहीं है लेकिन ये बाला smartphone 100% launch जरूर होने वाला है तो Amazon ने बहुत सरे product पिछल दिन रात को launch किया है उसमें से जो पहला product हुए Amazon का 5 TV Stick का 3rd generation जिसमें कुछ नहीं बस अंदर का internal memory उसे इंप्रूब किया गया है और जो overall processor उसमें इप्रूब किया गया है और अभी ये जो 3rd generation 5 TV Stick इसका price is 4000 रूपए और इसके साथ Amazon ने अपना cloud gaming service जिसका नामे लुना और काजर की ये service compete करेगा Microsoft Project X Google Stadia और NVIDIA GeForce Now के साथ और इसके साथ Amazon ने इंडिया पे लांच किया अपना 3 Amazon Echo device जैसे के आप देख सकते Amazon Echo, Amazon Echo Dot और Amazon Echo Dot with Clock ये जो डिवाइस से शुरू होड़ा है 4,500 रूपए से और इसका जो maximum price वोए 10,000 रू Amazon ने launch किया designer बाला Amazon Echo लेकिन कल एक बहुत special product international market पे launch हो आई जैसे कि इस picture में देख सकते इसका नामे ring always home camera ये device दिखने में बिल्कुल ऐसा है लेकिन इसके अंदर जो उपर का कोफर ये दर सल एक flying drone है जो कि आटोमेटिकली काम करेगा आपको कुछ control करने की जरूरत नहीं AI software की मदद से आटोमेटिकली आपके घर के आसपस घुमेगा और घर के आसपस घुम के जो overall footage वो आपके smartphone में दिखाएगा मतलब कह सकते कि एक दो future stick autonomous AI drone security camera launch किया है इसके बाद Nokia आपने एक नया smartphone लाने बाला है जिसका नाम होगा Nokia 7.3 लेकिन इसका जो main feature वो होगा इसमें ब पर मिलेगा 48MP quad camera setup 24MP selfie 4000 image battery और मुझे लगड़े कि ए स्मार्टपन 20,000 के आसपस इंडिया में जरूर आएगा तो भीवो ने फेस्टेक नया smartphone launch कर दिया जिसका नाम है भीवो B20AC लेकिन पहली कहे तो यह बाला smartphone जब इंडिया में आएगा तो इसका प्राइस होगा 21,000 इसके बाद का निउस है Vodafone की तरफ से तो अगर आप Vodafone आईडिया मादब भी आई इसका कर connection यूज करते तो हो सकते कि आपको एक जीवी करके total 7GB डेटा आगले 7 दिन के लिए दिया जाएगा इसलिए अगर आपका Vodafone आईडिया का अगर एकाउंट है तो उसमें चेक किया है partnership करके 22 international flights में अपना mobile service को launch कर दिया है और ऐसा करने बढ़े इंडिया का पहला mobile service provider बन चुकर इंडिया का दूसरा telecom company बन चुकर टाता के बाद बदम कैसे कि जीओ ने एक टेल से भी बहुत ही आगे निकल गया है अभी service provider के मामले में तो दोस्तों मार्केट में एक नया तरके का fraud फिर से फैल रहा है अगर आपने बाहर के देश या पर बाहर के स्टेट से कुछ पार्सल मंगवा है तो बहुत ज्यादा चांज है कि आपको एक fraud call जरूर आया होगा fraud call मादब मैं आपको समझात हूँ सोचो कि आपके पास एक phone आएगा phone आने के बाद आपको जमा करना पालेगा customs duty में और बहुत सारे लोग ने पैसे जमा भी कर दिया है और इसी जगहाँ पर फ्रॉड रहा है पुलिस को यह पता नहीं चले रहा कि जो लोग स्कैम करने उन्हें एंप्रमेशन कहां से मिल रहा है कि आप कौन से प्रोड़ाट किस डेट पे कहां से order कर कर दीजिए तो पेट्रोल डीजेल ए तो धीरे-दीरे खतम हो रहा है नेक्स्ट की आए फुली इलेक्ट्रिक वेहिकल लेकिन इलेक्रिक कहां से बनेगा तो इसलिए बिलकुल नहीं जब फूएल सोर्स जो कि है हाइड्रोजेन फूएल सोर्स यह तो और बहुत दिन पहले बहुत सारे वेहिकल मार्केट में ऐसा होगा जो कि टोटली हाइड्रोजेन पावर्ड होगा और इसका फाइनल न्यूज जैसे कि इस पिक्चर में देख सकते ग्लोबल वर्मिक तो बहुत तेजी से बढ़ रहा है और इसके बज़ए से जो नौर्थ और साउथ पोल पे दूनिया के बहुत सैरी इसी रिजन के बज़े से डूप जाएगा तो आज के टिक्टर चाहिते हैं खूमीद आज के वीडियो के पसंद होगा इस वीडियो के बार में आपका जो भी बीचार है नीचे कॉमेंशन के लिकना बिल्कुली मन भुलिएगा तो मिलते अगले वी थिंक पोजिटिव बी पोजिटिव थैंक यू